Hi everyone, you are watching serial Siyapaa, जहां पे मिलती है आपको आप ही के फेवरेट शोज़ की इंटरेस्टिंग अपडेट। तो चलिए बात करते हैं टीवी सीरियल yeh hain Chahatein की कहानी की। एपिसोड की शुरुआत में दिखाया जाएगा कि रुद्राक्ष डॉक्टर से कहता है कि मैं फैमिली मेम्बर नहीं हूँ पेशेंट का, लेकिन मैं इसके फैमिली मेम्बर को कॉल कर दूंगा। डॉक्टर वहाँ से चला जाता है। Saransh कहता है रुद्राक्ष से कि आपने तो Preesha से शादी की थी ना, तो मतलब ruhi आपकी बच्ची हुई, तो आप ऐसा क्यों बोल रहे हैं? रुद्राक्ष कहता है कि नहीं बेटा, ruhi युवराज की बेटी है, मेरी नहीं। तभी वो कहता है कि Preesha ने मुझे धोखा दिया और मैं उसे अपनी ज़िंदगी में अब दोबारा वापस नहीं आने दूंगा। Saransh कहता है कि नहीं, मैं नहीं आने दूंगा Preesha को अपनी ज़िंदगी में भी, क्योंकि उन्होंने मेरे साथ भी अच्छा नहीं किया। तभी यहाँ पर वो कहता है कि लेकिन Preesha उसकी माँ है, इसीलिए, लेकिन आपने मुझे इन्फॉर्म क्यों नहीं किया कि वो ज़िंदा है? रुद्राक्ष कहता है क्योंकि मैं तुमसे इस बारे में बात करूंगा, लेकिन तुम पहले काम डाउन हो जाओ और हम इसके बारे में बाद में बात करेंगे। वो Saransh का मोबाइल लेता है और युवराज को कॉल करता है और कहता है कि Preesha और ruhi की कंडीशन ख़राब है, तुम जल्दी आ जाओ। युवराज सोचता है कि बस यही टाइम है हीरो बनने का ज़ीरो से, और वो रुद्राक्ष को दिखा देगा कि Preesha और ruhi का फैमिली मेम्बर मैं हूँ, रुद्राक्ष नहीं। Saransh कॉल पे करता है शारदा की और उसे इन्फॉर्म करता है कि मैं जानता हूँ Preesha मम्मा जिंदा है और आपको भी पता थी ना ये बात, लेकिन वो साथ ही साथ Preesha और ruhi की कंडीशन भी बताता है। वैजयंती यहाँ पर इन दोनों की बात सुन लेती है और Saransh के साथ जो भी कुछ बात हो रही होती है वो सब। तभी वो कहती है कि मुझे यकीन नहीं होता आप सब लोग इस तरीके से मिले हुए हैं और हमेशा से ही मैं जानती थी कि Preesha ज़िंदा है, लेकिन आखिर आपने Saransh से भी इतना बड़ा झूठ बता छुपाया। तभी यहाँ पर वो कहती है अपने आप से कि Saransh अगर Preesha को घर में ले आया तो मेरा क्या होगा, नहीं मुझे कुछ करना होगा। इधर Preesha को होश आता है, वो ruhi के बारे में पूछती है। रुद्राक्ष कहता है कि ruhi सर्जरी रूम में है। वो उससे कहती है लेकिन ruhi को हमने बचा लिया, लेकिन मैं ruhi के बिना नहीं रह सकती और ruhi भी मेरे बिना नहीं रह पाएगी। वो रोती है और उसे हक करती है। युवराज कमरे में घुसता है और रुद्राक्ष को डांटता है। वो कहता है कि मैं Preesha को हैंडल कर सकता हूँ और ruhi को भी, तो इसलिए तुम यहाँ से चले जाओ। रुद्राक्ष कहता है उससे, ruhi अब तुम्हारी बेटी है इसीलिए तुम ही जानो, लेकिन मैं ruhi को तब तक नहीं छोड़ूंगा जब तक कि वो ठीक नहीं हो जाती। युवराज ब्लेम करता है अपने आप को Preesha ruhi के कंडीशन के लिए, क्योंकि Bunty उसका फ्रेंड है, और कहता है रुद्राक्ष ये सब कुछ तेरी वजह से हुआ है। इन दोनों के बीच में बहस होती है। नर्स कहती है यहाँ पर सिर्फ एक फैमिली मेम्बर रह सकता है, तो रुद्राक्ष आपको रूम छोड़कर जाना होगा। रुद्राक्ष सोचता है पता नहीं मैं यहाँ पर ruhi से दूर रहने की कोशिश इतना करता हूँ बट क्यों नहीं रह पाता, बार बार मेरा दिल क्यों टूटता है उसको ऐसे देखकर। जब वो रोती है उसको तड़प होती है। तभी वो रिकॉल करता है उसके साथ बिताए कुछ खूबसूरत पलों की। Preesha यहाँ पर हॉस्पिटल जाती है हॉस्पिटल के जो मंदिर होता है उसमें जाती है ruhi की सेफ्टी के लिए भगवान से प्रे करने के लिए। तभी वो कहती है कि प्लीज़ प्लीज़ मेरी गलती की सज़ा ruhi को मत दीजिए, ruhi मेरे और रुद्राक्ष के प्यार की निशानी है। नर्स उससे कहती है कि हमें ब्लड चाहिए, ब्लड ग्रुप अवेलेबल नहीं है हमारे ब्लड बैंक में, इसीलिए आपको पंद्रह मिनट में अरेंज करना होगा। Preesha डिसाइड करती है रुद्राक्ष को पूरा सच बताने के लिए, ruhi को जान से बचाने के लिए। युवराज यहाँ पर उसे रोकने की कोशिश करता है लेकिन वो नहीं रोक पाता। Bunty अपने आप से कहता है चाहे जो हो जाए मैं रुद्राक्ष और Preesha को एक नहीं होने दूंगा। वो झूठ बोलता है इंस्पेक्टर से कि मुझे अपने लॉयर से बात करनी है, लेकिन वो rudra को कॉल करता है। वो इन्फॉर्म करता है कि ruhi तेरी डॉटर है, युवराज की नहीं। तभी यहाँ पर वो कहता है कि Preesha ने तुझसे झूठ बोला ताकि वो ruhi को तुझसे दूर रखे, और वो फ़ोन डिस्कनेक्ट कर देता है। रुद्राक्ष अपने आप से कहता है कैसे Preesha ने मुझसे इतना बड़ा झूठ मेरी बेटी के बारे में कैसे बोला। Preesha वहाँ आती है और कहती है कि तुम्हें ruhi के लिए ब्लड डोनेट करना पड़ेगा। युवराज के बारे में बात होती है। rudra कहता है तुम उसके बाप को क्यों नहीं बोलती ये काम करने के लिए। Preesha कहती है नहीं, उसके साथ उसका ब्लड ग्रुप मैच नहीं होगा क्योंकि ruhi तुम्हारी बेटी है, तुम उसके पापा हो। यही हो जाएगा आज के एपिसोड का एंड, जिसके बाद कल क्या होगा आपको बताएंगे नेक्स्ट रिपोर्ट में। ऐसी मजेदार अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें।